नमस्कार, मैं हूं अंकुर सिन्हा और आप देख रहे हैं Samachar Plus Jharkhand Bihar. आज हमारे साथ संतोष कुमार रजक जी जो हैं, जो कि कांके से CPI के प्रत्याशी हैं, और इनसे आज हम सीधी बात करेंगे और जानेंगे कि संतोष रजक जी जो हैं वो किन मुद्दों को लेकर के जो है कांके vidhansabha क्षेत्र से प्रत्याशी बने हैं। संतोष जी, सबसे पहले आपका स्वागत है Samachar Plus Jharkhand Bihar में। संतोष जी, पहला सवाल रहेगा, किन मुद्दों को लेकर के जो है आप चुनावी मैदान में उतरे हैं?
सबसे पहले आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपके चैनल को बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने मुझे अवसर दिया, आपने मेरी बातों को जनता के सामने कम से कम समय में रखने का सौभाग्य प्राप्त करवाया। जनता के बीच जनता बहुत कुछ नहीं चाहती, जनता चाहती है अपनी मूलभूत सुविधाएं। आज आज़ादी के 78 वर्षों बाद भी उनको मूलभूत सुविधाएं नहीं मिल रही हैं। आज आर्थिक असमानता, राजनीतिक असमानता, शैक्षणिक असमानता ये बढ़ते जा रही है, सामाजिक असमानता बढ़ते जा रही है, जिसकी वजह से आप देखिए कुछ चंद लोगों के हाथ में पैसे चला गया। अगर वो चले जाते हैं भारत को छोड़कर तो भारत की आर्थिक स्थिति डामाडोल हो जाएगी, उसका जीडीपी पूरी तरह से खत्म हो जाएगा। तो उससे कंट्रोल करने के लिए हमें मूलभूत सुविधाओं को आम लोगों तक जोड़ना होगा। अब वो क्या है, किसानों के लिए हमें काम करना होगा, मजदूरों के लिए काम करना होगा, युवाओं के लिए काम करना होगा, महिलाओं के लिए काम करना होगा, शिक्षा में काम करना होगा, स्वास्थ्य में काम करना होगा। जब हम इसमें काम करेंगे तो एक स्किल डेवलप करेगा और उसके बाद रोजगार बढ़ेगी, क्योंकि रोजगार सभी को सरकारी नौकरी नहीं मिला जा सकता है। हमारे देश की जो टोटल आबादी है 140 करोड़ प्लस, उसमें आप डाटा निकालिएगा तो लगभग 50 लाख के आसपास केंद्र सरकार की नौकरियां हैं और 50 लाख के आसपास पूरे राज्य की नौकरियां हैं। तो टोटल पॉपुलेशन का मात्र 1 करोड़ आप सरकारी नौकरी दे रहे हैं। अर्ध सरकारी में अगर आएंगे तो अब तो अर्ध सरकारी धीरे धीरे प्राइवेट होते चला जा रहा है। उस अर्ध सरकारी में आप मान के चलिए कि 20 से 30 लाख लोग नौकरी में हैं। तो मूलतः अब हमें क्या करना होगा, मूलतः हमें स्किल डेवलप करना होगा किसानों के लिए। किसान फसल उगाते हैं, क्योंकि मैं जिस पार्टी से आता हूं, हम किसान, मजदूरों, दलितों, वंचितों, पिछड़ों, अल्पसंख्यकों, उन सभी वर्गों के लिए जिनको उनकी 78 वर्षों के बाद भी उन्हें उनका हक नहीं मिला है। आप कांके vidhansabha की बात होती है, पिठोरिया कांके में वहाँ की सब्जियां बहुत फेमस है। बंगाल में, बिहार में और अदर स्टेट में सब्जियां बाहर जाती है, लेकिन एक छोटे से अभाव की वजह से वो सस्ते दरों में अपनी सब्जियां बेचते हैं। उन्हें कहीं भी किसी तरह का लाभ प्राप्त नहीं होता, जिसके कारण वो किसानी से धीरे धीरे छोड़ते चले जा रहे हैं। यदि वहाँ कोल्ड स्टोरेज बनता, वहाँ जितने भी विधायक आए हैं कांके vidhansabha बनने के उपरांत, किसी ने वहाँ के मूलभूत सुविधाओं में कोल्ड स्टोरेज का पिठोरिया में या कांके में बात नहीं किया।
आप खलारी चले जाइएगा, खलारी में माइनिंग एरिया है, उस माइनिंग एरिया में डस्ट का एरिया है, उस डस्ट को कंट्रोल करने के लिए किसी भी प्रकार का कार्य नहीं किया जा रहा है। लोग अस्थमेटिक होते जा रहे हैं, लोगों को सांस की बीमारी होती जा रही है, कोरोना से लोग तो पीड़ित थे ही और सांस की बीमारी बढ़ते जा रही है। तो औसत आयु जो था उस औसत आयु को कम किया जाते जा रहा है। शिक्षा का स्तर, आप बुढ़मू में चले जाइए, बुढ़मू में आपको एक भी प्लस टू स्कूल नहीं मिलेगा, एक डिग्री कॉलेज नहीं मिलेगा। कितना दूर है शहर से? जीरो माइल कचहरी से मात्र 35 किलोमीटर से 30 किलोमीटर, उसमें आपको एक महाविद्यालय नहीं मिल रहा है। तो बच्चे जो वहाँ के हैं, वहाँ ना कोई टेक्निकल कॉलेज है, ना कोई डिप्लोमा कॉलेज है सरकारी, ना फार्मासिस्ट कॉलेज है, ना एएनएम कॉलेज है, कि बच्चे जाएंगे कहाँ, उनको स्किल डेवलप होगा कैसे? खलारी की बात देख लीजिए, खलारी में भी उस तरह का किसी प्रकार का सुविधा नहीं है। कांके में आप आइएगा, कांके के लोग जो सब्जी के लिए प्रसिद्ध है वो उनसे लाभ नहीं प्राप्त कर पा रहे हैं। तो हमारा इकोनॉमिक तो इन सभी चीज़ों से जुड़ा हुआ है ना, अप्रत्यक्ष रूप से। अब आप शहर पर आ जाइए, शहर में जितना भी वार्ड पड़ता है उस वार्ड में नगर निगम के द्वारा कचड़े की समस्या हो गई, उसके साथ ही साथ लाइट में लाइट स्ट्रीट की समस्या हो गई, जो कि सरकार उसमें सारी कुछ व्यवस्था है, सरकारी व्यवस्था सारा है, लेकिन वहाँ पर सही सुविधा देने के लिए जुझारूपन होना चाहिए। उसके लिए आपको लड़ाई लड़ना पड़ेगा। नेता कौन होता है या विधायक कौन होता है? अपने लोगों के लिए चौबीस इंटू सेवन, three sixty five into five जब तक आप हैं आपको जनता के लिए रहना होगा, क्योंकि जनता के पैसे से ही आपको सैलरी मिल रही है। आप जैसे हटिएगा उसके बाद आपको पेंशन भी जनता के पैसे से मिलेगी। लेकिन आप ये केवल एक बार बन जाते हैं, केवल अपने विकास के बारे में सोचते हैं। मैं किसी व्यक्तिगत विधायक का नाम या किसी को कटाक्ष नहीं कर रहा, मैं उनके कर्तव्य को गिना रहा हूं कि उन्हें क्या करना चाहिए था। यदि वो करते तो शायद हम और आप यहाँ नहीं बैठे होते। मैं किसी जगह जॉब कर रहा होता या आर्थिक रूप से अपने आप को सुदृढ़ कर रहा होता। आज के डेट में राजनीति में सबको लोग नहीं आना चाहते हैं। लोग बोलते हैं कि राजनीति गंदा है, कहते हैं, लेकिन राजनीति अच्छा है। राजनीति में अगर अच्छे लोग आएंगे तो देश का विकास सबसे पहले राजनीति से ही होगा, मूलभूत विकास राजनीति से ही होगा। तो हम ये बोल के बात कर का टाल देते नहीं राजनीति अच्छा जगह नहीं है, आगे नहीं जाना। मेरा कोई बैकग्राउंड नहीं है राजनीति का, ना मेरे माता पिता राजनीतिक हैं, ना मेरे परिवार में कोई राजनीतिक है। मैं बहुत मजबूरी में राजनीति में आया। जब स्थिति ऐसी उत्पन्न हो गई कि लगा कि अब युवाओं का सुनने वाला कोई नहीं, महिलाओं का सुनने वाला कोई नहीं, किसानों मजदूरों को सुनने वाला कोई नहीं, तो किसी ना किसी को इस फील्ड में उतरना था। मेरा कोई ऐसा बैकग्राउंड भी नहीं है कि मैं बहुत बड़ा पूंजीपति पूंजीपति परिवार से बिलोंग करता हूँ, या बहुत ऐसा भी नहीं है कि मुझे बहुत ज़्यादा लालसा थी राजनीति में आने की।
तो राजनीति एक विकल्प है देश का आधारभूत संरचना को बनाने का, और उसमें अच्छे लोगों को आना चाहिए, उसमें युवाओं को आना चाहिए। हमें दूसरे को दोषारोपण करने की अपेक्षा हमें खुद को निखारना चाहिए, और हमें अपने आप को निखारते हुए ये करना चाहिए कि सभी फील्ड सही है, केवल उस फील्ड में जाने वाले व्यक्ति सही होने चाहिए। मैं बाबा साहब का एक कोट करूंगा। बाबा साहब ने संविधान को लिखा था, उन्होंने कहा था कि मैं जिस संविधान को लिख रहा हूं वो संविधान सबसे खूबसूरत संविधान है, वो जितना लचीला उतना ही कठोर है, लेकिन इस संविधान को आगे चलाने वाले कैसे लोग होगा उस पर डिपेंड करता है कि आगे देश कैसा होगा। मैं ये भी बोलना चाहूँगा, आज के युवा स्वामी विवेकानंद जी का भी आदर्श हैं, भगत सिंह के भी आदर्श हैं। मैं तीन लोगों को आदर्श मानता हूँ, डॉक्टर बाबा साहब भीमराव अंबेडकर, स्वामी विवेकानंद और शहीद आजम भगत सिंह। दोनों तीनों का जब सामंजस्य एक साथ आप बैठाइएगा तो आप कहीं ना कहीं देश को आगे बढ़ाने के लिए आप तत्पर रहिएगा, क्योंकि तीनों अलग-अलग फील्ड में थे, लेकिन तीनों के गुणों को एक साथ लेके चलिएगा तो देश क्यों नहीं आगे बढ़ेगा।
अच्छा संतोष जी, एक और सवाल रहेगा, कितना बड़ा चैलेंज समझते हैं, क्योंकि कई दिग्गज जो हैं वो इस मैदान पर हैं, क्या लगता है, चूंकि आप CPI से प्रत्याशी हैं, तो क्या लगता है कि कितना बड़ा चैलेंज रहेगा ये?
मुझे नहीं लगता चैलेंज होगा। चैलेंज देखिए, अब विधायक बनना आज के डेट में बहुत आसान होगा लोगों के लिए, मंत्री बनना भी, लेकिन नेता बनना, जनते के, जनता का दिल में बसना, वो कैसे होगा? पाँच साल में जब वोट होता है तो आप आते हैं, एक तरफ आपको पूर्व में जो विधायक थे फिर वो वर्तमान में प्रत्याशी हुए, तो जनता उन्हें देख रही है, समझती है। यदि पाँच साल वो लगातार, CPI का एक ये है कि वो लेफ्ट का एक ये है कि यदि वो कहीं भी हो, चार लोग भी हो, तो जनता की लड़ाई वो लड़ते हैं। यदि वो जनता की लड़ाई पाँचों साल जब तक वो राजनीति में है वो लड़ते हैं, तो मुझे चैलेंज दिखता। लेकिन उनकी लड़ाई केवल पाँच साल में दस दिन या बीस दिन की है, उसके बाद वो अपने विकास में रहते हैं। तो मेरी लड़ाई तब होगी जब वो पाँच साल लगातार फील्ड में रहेंगे, विधायक बनने के बाद भी वो जनता की लड़ाई लड़ेंगे और vidhansabha में, तब मुझे वो कंपटीशन टफ लगेगा। लेकिन वो लड़ाई केवल बस दस दिन की होगी तो कंपटीशन क्या है, कंपटीशन तो पूरा खाली है। देखिए तेईस तारीख को क्या परिणाम होगा उसकी चिंता हमें नहीं है। हमें चिंता इसके तेईस के बाद पाँच साल जो भी व्यक्ति, यदि मैं बनूं, मैं, मुझे जनता पसंद करे, मुझे आशीर्वाद दे, तो मैं vidhansabha से लेकर सड़क तक अपने vidhansabha के लोगों के मुद्दे के लिए मैं लड़ूंगा। यदि रिजल्ट या परिणाम कुछ और हो, क्योंकि ये भविष्य की बात है, तो जो भी होंगे मैं जनता के लिए उनसे बात पूछूंगा, उनसे सवाल पूछूंगा, मैं सरकार से सवाल पूछूंगा। तो लड़ाई जो है, कंपटीशन तब होता है जब दोनों के वर प्रतिद्वंदिता मैदान में समान हो। तो यहाँ तो कुछ समान नहीं है। अगर वो लड़ाई लड़ते तो आज और मैं एक साथ इंटरव्यू नहीं कर रहे होते और ना ही इस तरह की बातें होती राजनीति की।
और मैं कहीं और होता, आप कहीं और होते।
अच्छा, कांके vidhansabha क्षेत्र में ही आता है झारखंड का सबसे बड़ा सरकारी अस्पताल रिम्स। रिम्स की बेहतरी के लिए लगातार जो है हाई कोर्ट से लेकर के सरकार को फटकार लगाया गया है, लेकिन कहीं ना कहीं रिम्स की बेहतरी अभी तक नहीं दिख रही है। तो रिम्स के बारे में आपने क्या सोचा है, क्या आने वाले दिनों में अगर आप जीतते हैं तो रिम्स की बेहतरी के लिए क्या कुछ करेंगे?
इसमें सबसे पहले रिम्स में जो सबसे आधारभूत सुविधाओं का अभाव है उसमें है मेन पावर। वहाँ जितने भी मेन पावर है सब कॉन्ट्रेक्चुअल या आपका जो कंपनी के द्वारा लाया जाता वो है। प्रोफेसर जो हैं उनकी नियुक्तियाँ नहीं हो रही है। लास्ट 2016 या 17 के आसपास में भी मैं करेक्ट हूँ तो वो नियुक्तियाँ नहीं हो रही। तो जब तक मेन रिसोर्सेज को आप नहीं बढ़ाइएगा। दूसरा, आधारभूत संरचना। आधारभूत संरचना रिम्स में इतना लोड बढ़ चुका है तो आपको रिम्स की तरह एक सब्स्टिट्यूट तैयार करना चाहिए था। 24 साल हो गए झारखंड के बने हुए, लेकिन रिम्स का सब्स्टिट्यूट अभी भी रांची में नहीं है। बाहर के जितने लोग आते हैं वो भी रिम्स में जाते हैं, क्योंकि चिकित्सा इतना महंगा हो चुका है कि बुढ़मू खलारी हो या कांके हो, कहीं भी लोग अपना इलाज कराने के लिए सामर्थ्य नहीं है। कोई भी छोटे मोटे अस्पताल में भी लोग जाते हैं तो उसके साल भर की जो इनकम होती है वो खत्म हो जाता है। अगर वो 10 दिन भी अगर वो इस हॉस्पिटल में रह जाए, प्राइवेट हॉस्पिटल में, तो उनका 5 साल का जो इनकम होता है वो वो ओवर कंट्रोल हो जाता है, वो फिर वो कंट्रोल नहीं कर पाते हैं। तो रिम्स को सुधारने के लिए सबसे पहले आधारभूत संरचनाओं में ध्यान देना होगा, उनका अलग अलग विंग को बनाना होगा, क्योंकि वहाँ आप देखिएगा बहुत सारी ज़मीनें हैं, अगर उन पे आप बिल्डिंग्स बनाते हैं और विंग्स को क्रिएट करते हैं और आधारभूत संरचना के साथ साथ मानव संसाधन जो वहाँ पर है उसको अगर आप डेवलप करेंगे, वहाँ नियुक्तियाँ अगर आप कीजिएगा, तो यहाँ कई डॉक्टर ऐसे हैं रिम्स में जिन्होंने निस्वार्थ भाव से अपना जीवन दिया है और कई लोगों की जान बचाई है और कई लोगों की सेवा पूरे ज़िंदगी करते हुए आज वो इस दुनिया में नहीं भी हैं। तो रिम्स में जो भी व्यक्ति, मैं एक मेडिकल का स्टूडेंट को भी मैं मानता हूं कि रिम्स का एक मेडिकल का स्टूडेंट, पीजी का स्टूडेंट एक इतना अच्छा डॉक्टर होता है कि वो, मैं अपनी आंख से देखा, मेरी मदर एक समय रिम्स में भर्ती थी, ए पीजी के एक सेकेंड ईयर का स्टूडेंट था, उन्होंने एक, उनका सांस थोड़ा सा बंद हो गया था, उस बंदे ने कम से कम आधा घंटा पंपिंग करके उसे फिर से जिंदा कर दिया। तो रिम्स में वो पावर है। रिम्स को अगर आप, रिम्स के बच्चों को, रिम्स के पीजी के स्टूडेंट को, रिम्स के डॉक्टर्स को अगर आप सुविधा देते हैं तो रिम्स पूरे इंडिया का सबसे बड़ा हॉस्पिटल हो सकता है।
चुनावी प्रचार की बात करें तो कई बड़े दिग्गज जो हैं वो आने वाले हैं और ऐसे में आप संतोष कुमार रजक कैसे सामना करेंगे, कैसे जो कांके की जनता है उनको इस प्रचार में जो है, जो बड़े दिग्गज आएंगे वो प्रचार तो करेंगे, आप कैसे प्रचार करने करेंगे और लोग जनता को अपने पास वोट की अपील करेंगे?
कांके vidhansabha में कोई दिग्गज तो नहीं लड़ रहा है।
दिग्गज आएंगे, चेहरे आएंगे, स्टार प्रचार।
चेहरे देखिए, जनता आज अपने प्रतिनिधि को खोजती है, क्योंकि आप अगर मान लीजिए रोड का काम कराने जाते हैं, सपोज आपके यहाँ रोड नहीं है, तो रोड की जो अनुशंसा है या बिजली की अनुशंसा है या किसी नाली की अनुशंसा है, वो कोई दिग्गज तो नहीं करेंगे, वो तो आपके विधायक ही करेंगे। आपकी लड़ाई तो आपके विधायक ही लड़ेंगे, बाहर से तो कोई नहीं आएगा, क्योंकि सबका अपना अपना कार्यक्षेत्र होता है। कोई दुमका का सांसद या गिरिडीह का सांसद रांची के कांके vidhansabha में तो कुछ नहीं देगा। तो कांके की जनता ये समझ रही है कि जो उनका प्रतिनिधि है वर्तमान में या जो पूर्व में हो चुके हैं, उन्होंने उनके लिए क्या काम किया। दिग्गज तो आएंगे, स्टार प्रचारक आएंगे, लेकिन काम करने के लिए फिर पुनः कोई दिग्गज आ जाए कि मेरा नाली बना दो भाई दिग्गज, ठीक है, माननीय आप, आदरणीय आप मेरी नाली बना दीजिए, तो वो नहीं आएंगे क्योंकि उनकी आवाज़ उन तक नहीं पहुंच सकती है। जनता परिवर्तन लाएगी और साथ ही साथ कांके vidhansabha में जो अब तक नहीं हुआ है उसकी लड़ाई हम लोग लड़ेंगे, सड़क से लेके सदन तक। सरकार अगर मान गई तो हम लोग को हाथ जोड़ के भी लेना पड़ा कांके vidhansabha के लिए, तो मैं हाथ जोड़ के भी काम करूंगा, और हमें अगर धरना प्रदर्शन करके विरोध करके भी लेना पड़ा, मैं उसके लिए भी तैयार हूं।
बिल्कुल, तो संतोष कुमार रजक जो CPI से कैंडिडेट हैं कांके vidhansabha से, उनका कहना है कि कांके vidhansabha क्षेत्र की जनता को बदलाव चाहिए है और ऐसे में अगर संतोष कुमार रजक जीत के आते हैं तो वो कांके vidhansabha की तस्वीर और तकदीर बदल देंगे। सो प्रशांत मित्रा के साथ अंकुर सिन्हा, Samachar Plus ranchi.